Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
Jannayak Janta party 5 Lok Sabha सीटों पर अपने उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर चुकी है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी ने 10 की 10 लोकसभा सीटों पर अपने कैंडिडेट्स उतार दिए हैं। लेकिन कांग्रेस ने इस बाबत अपने पत्ते नहीं खोले हैं, जिसकी वजह हरियाणा कांग्रेस के नेताओं में गुटबाजी मानी जा रही है। आज ही AICC की इंटरनल कमेटी की मीटिंग बुलाई गई है, जिसमें कैंडिडेट्स के नामों को लेकर अंतिम फैसला लिया जाएगा। क्योंकि नामों पर पेंच कई बार फंस चुका है, तो संभावना है कि आज सांझ तक यानी वीरवार को कांग्रेस अपने कैंडिडेट्स के नामों का ऐलान कर सकती है। लेकिन यहां पर एक बड़ा पेच फंसता हुआ नजर आ रहा है और ये पेच फंसता हुआ नजर आ रहा है भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट पर। एक और चौधरी भूपेंद्र सिंह Hooda खुद लोकसभा का चुनाव लड़ने से पीछे हट रहे हैं, तो वहीं भूपेंद्र Hooda लोकसभा चुनाव के बहाने अपने कांटे निकालने में लगे हुए हैं। दीपेंद्र Hooda को रोहतक से चुनावी दावेदार माना जा रहा है, तो खबर है कि सिरसा से कुमारी शैलजा चुनाव लड़ सकती हैं। लेकिन Shruti चौधरी को भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट से टिकट देने को लेकर पेच फंसता नजर आ रहा है। चर्चा है कि भूपेंद्र Hooda यहां से kiranchaudhary को लोकसभा टिकट दिलाने के लिए लॉबिंग कर रहे हैं, ताकि विधानसभा में उनका रास्ता साफ हो सके, जिससे कोई ऐसा दावेदार उनके सामने ना बचे कि जिससे उनकी मुख्यमंत्री की कुर्सी खतरे में पड़ जाए या फिर उनके अलावा कोई और दावेदार खड़े हो जाए। kiranchaudhary अपनी बेटी Shruti चौधरी को लोकसभा चुनाव लड़ाकर खुद विधानसभा चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर कर चुके हैं, तो वहीं दूसरी ओर भूपेंद्र Hooda पूरी कोशिश में है कि कुमारी शैलजा भी विधानसभा का चुनाव न लड़कर लोकसभा चुनाव लड़े। सिरसा लोकसभा सीट से शैलजा की टिकट कंफर्म ही मानी जा रही है, लेकिन कुमारी शैलजा भी इससे पहले लोकसभा चुनाव न लड़कर विधानसभा चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर कर चुकी हैं। लेकिन लग रहा है कि कुमारी शैलजा और kiranchaudhary दोनों लोकसभा चुनाव के चुनावी रण में उतर सकती हैं। हाल ही में kiranchaudhary ने दिल्ली में कांग्रेस पार्टी की सीनियर लीडर सोनिया गांधी से अपनी बेटी की टिकट को लेकर मुलाकात की, लेकिन यहां पर लग रहा है कि इस बाबत कोई फाइनल फैसला नहीं आया है। चर्चा है कि 6 सीटों पर आज ही घोषणा संभव है, लेकिन यहां पर निगाहें तो इस बात पर टिकी है कि गुटबाजी और खेमेबाजी के बीच कांग्रेस में एक दूसरे के बीच हांगे की लड़ाई लगातार जारी है। चर्चा है कि कांग्रेस पहले अंबाला, सिरसा, भिवानी महेंद्रगढ़, सोनीपत, फरीदाबाद और रोहतक लोकसभा सीट के लिए प्रत्याशी घोषित कर सकती है। गुरुग्राम, करनाल और हिसार लोकसभा सीट के लिए प्रत्याशी बाद में घोषित किए जाने की संभावना है। हिसार, करनाल और गुरुग्राम लोकसभा सीट पर पूर्व CM भूपेंद्र सिंह Hooda और कुमारी शैलजा, रणदीप सुरजेवाला और kiranchaudhary अपने अपने मजबूत प्रत्याशियों के लिए पैरवी कर रहे हैं। कुमारी शैलजा सूबे की 2 और लोकसभा सीटों यानी अंबाला और हिसार पर अपना प्रभाव बरकरार रखना चाहती हैं, तो वहीं भूपेंद्र Hooda लोकसभा की 5 सीटें गुरुग्राम, फरीदाबाद, रोहतक, सोनीपत और करनाल में अपने प्रत्याशियों को लेकर अड़े हुए हैं। बहरहाल आज सांझ तक ये साफ हो जाएगा कि किस सीट पर कौन चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन यहां पर देखना दिलचस्प होगा कि क्या kiranchaudhary भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट से चुनावी दावेदार होंगी। आपका क्या सोचना है, राय रखें। साथ ही चौगरदे की खबरों के लिए बने रहिए हरियाणा तक के साथ। ब्यूरो रिपोर्ट, हरियाणा तक।